<clears throat> हेलो बच्चों, कैसे हो आप लोग? बच्चों आज हम सीखेंगे Centripetal acceleration का डेरिवेशन। ठीक है, मतलब लास्ट क्लास में बच्चों हम ये पढ़ा था कि <clears throat> हमने ये पढ़ा था कि किसी भी सर्कुलर पाथ में जब कोई बॉडी रिवॉल्व करती है तो उस रिवॉल्विंग बॉडी पर दो तरह के फोर्स क्या करते हैं, वर्क करते हैं। पहला फोर्स तो कहाँ वर्क करता है, towards the centre, towards the centre. इस फोर्स को बच्चों हम कह रहे थे सेंट्रीपिटल फोर्स। और जो force away from the centre होता है, सेंटर से दूर होता है, उसे हम बोलते हैं सेंट्रीफ्यूगल फोर्स। ठीक है, तो हमारा जो मेन टारगेट है बच्चों, हमें ये बताना है कि जो एक्सेलरेशन प्रोड्यूस होता है इस सर्कुलर मोशन में, उसका फॉर्मूला क्या होता है, लीनियर वेलोसिटी का स्क्वायर अपॉन में आर और ओमेगा स्क्वायर इंटू में आर। मतलब एक्सेलरेशन का हमें फॉर्मूला डिराइव करना है, या तो आप ये डिराइव कर दीजिए या फिर ये डिराइव कर दीजिए। बच्चों उसके लिए आपको मैं बहुत ही शॉर्ट में समझाऊंगा, बहुत ही इजी मेथड है इसका। ठीक है, ध्यान से समझना और जहाँ नहीं है मुझे इन्फॉर्म करना। ठीक है, यहाँ देखो एक बार, मैंने बच्चों सबसे पहले क्या बनाया, एक सर्कुलर पाथ बनाया जिसके अंदर हमारा ऑब्जेक्ट रिवॉल्व करने वाला है। Let suppose वो पॉइंट पी पर है अभी सेंटर से। ठीक है, और आपको पता है, आपको मैंने सिखाया था किसी भी कर्वी सरफेस पे अगर हम टेंजेंट ड्रॉ करते हैं तो मोशन के अंदर जो आपने टेंजेंट ड्रॉ की है ये क्या शो करती है, डायरेक्शन ऑफ वेलोसिटी। मतलब पॉइंट पी पर अगर कोई पार्टिकल प्रेजेंट है तो उसका फेस लेट सपोज इस तरफ है, मोशन के लिए वो रेडी है, तो टेंजेंट अगर हम ड्रॉ करेंगे तो ये रिप्रेजेंट करेगा किसको, वेलोसिटी को। अब ये जो पॉइंट पी है ये कब होगा, इनिशियल टाइम पर। Let suppose मेरे पास क्या है, t equal to zero. अब let suppose after t time वो पॉइंट क्यू पे पहुंच चुका है, और आपको मैंने बच्चों सिखाया था सर्कुलर मोशन में जब ऑब्जेक्ट रिवॉल्व करता हुआ आगे बढ़ेगा तो सेंटर पे एक एंगल बनेगा, ठीक है, थीटा, <clears throat> जिसका नाम क्या होता है, एंगुलर डिस्प्लेसमेंट। ठीक है बच्चों, दोनों में फर्क है, ये क्यू है और ये थीटा है। ठीक है, अब देखो बच्चों, अब इस टाइम टी के बाद उसका जो फेस है, अगर हमने टेंजेंट अगेन ड्रॉ की तो जो वेलोसिटी का टेंजेंट होगा वो कैसा होगा, ऐसा होगा। ठीक है, आप बस भूल मत जाना, जो पॉइंट पी है वो है इनिशियल पोजीशन किसकी, पार्टिकल की, और जो क्यू है वो क्या है, फाइनल पोजीशन रिवॉल्व करते टाइम। ठीक है, अब देखो बच्चों, आपने ज्योमेट्री में एक बात पढ़ी होगी, अगर इस पॉइंट क्यू से मैंने वर्टिकल एक्सिस, इसको मैं एक बार रब कर रहा हूँ, अगर मैं वर्टिकल एक्सिस को रिप्रेजेंट करूं वाई एक्सिस के रिस्पेक्ट में, तो यहाँ पे एक एंगल थीटा क्या होगा, फॉर्म होगा। इसको आप ऐसा मान सकते हो जैसे लेट सपोज पॉइंट पी पे पार्टिकल ऐसा है, एंगल फॉर्मेशन नहीं हो रहा, जैसे ही क्यू पॉइंट पे आया थोड़ा डाइवर्ट होगा, तो वर्टिकल डायरेक्शन से एक एंगल फॉर्म होगा जिसको हमने रिप्रेजेंट किया किससे, थीटा से। ठीक है बच्चों, इतना आ गया, ओके। अब देखो इसके बाद बच्चों हम ये पढ़ चुके हैं कि वेलोसिटी वेक्टर क्वांटिटी है और ये एंगल फॉर्म कर रही है, तो इसको रिजॉल्व हम करेंगे between two axis, axis X and axis Y. इसका फेस इस तरफ है तो यहाँ हमने इमेजिनरी एक्सिस मानी, एक्सिस एक्स को हमने रिप्रेजेंट किया। तो यहाँ वाला जो कंपोनेंट होगा, जो कंपोनेंट है किसका, वाई का, उसको हमने रिप्रेजेंट किया किससे, स्मॉल वी वाई से। ठीक है, और ये देखिए आप जरा थीटा के साथ बेस है यहाँ पे, तो बेस क्या होता है हमेशा हाइपोटेनियस इंटू में कॉस थीटा, तो वी वाई क्या होगा, वी कॉस थीटा। ठीक है, अब देखिए एक्सिस एक्स है, यहाँ पे जो कंपोनेंट होगा वो क्या होगा, we x होगा। ठीक है, बाय यूजिंग पैरेलल वेक्टर, ये अपोजिट है, ये फ्रंट में है किसके, थीटा के, मतलब इस तरफ है, तो यहाँ पे जो, जो उसकी वैल्यू होगी वो क्या होगी, we sine theta होगी। मतलब जो वी वाई है, सॉरी we x है अलोंग the axis x, उस कंपोनेंट का जो पैटर्न है वो क्या बनेगा, we sine theta बनेगा। ठीक है बच्चों, आपको इतना आ गया होगा। अब ध्यान दो, अगर नहीं है तो मुझे इन्फॉर्म करना मेरे व्हाट्सअप नंबर पे। ठीक है, अब देखिए बच्चों, आपको मैथमेटिक्स में सिखाया गया होगा if theta is very small, किसी न्यूमेरिकल में या किसी टॉपिक के अंदर अगर एंगल थीटा बहुत ही क्या हो, कम हो, तो साइन थीटा को नियर बाय हम कितना मानते हैं, थीटा मानते हैं, और कॉस थीटा जो होता है बच्चों वो नियर बाय कितना होता है, वन होता है। ये आपको पढ़ा दिया गया होगा मैथ के अंदर। नहीं आता आपको तो मुझे आप इन्फॉर्म करना मेरे व्हाट्सएप नंबर पे, आपको मैं डीप में सिखाऊंगा बाय एक्सपेंशन फॉर्मूला ऐसा क्यों होता है। ठीक है, तो यहाँ देखिए बच्चों then T H E N, इससे देखो बच्चों क्या फर्क पड़ेगा। ये जो बच्चों कंपोनेंट है वी वाई, ठीक है, एंगल थीटा अगर बहुत ही कम हो तो ये क्या बनेगा, V cos theta near by कितना बन चुका है, वन बन चुका, तो इंटू में ओनली क्या आएगा, we into में वन we. लेकिन जो आपका we x है, ध्यान दो इसकी वैल्यू कितनी है, we sine theta है, we sine theta क्या होता है, थीटा के इक्वल, तो मेरे पास ओनली क्या आएगा, we into में थीटा। तो देखो बच्चों हमारे पास दो कंपोनेंट हो गए, V Y and V X.
ठीक है, अब देखो हमें क्या चाहिए था, एक्सेलरेशन चाहिए था। आपको पता है हम ये पढ़ चुके हैं कि एक्सेलरेशन जो होता है वो क्या होता है, change in velocity. V dot का मतलब क्या है, वेलोसिटी। चलो मैं पूरा लिखता हूँ, कोई दिक्कत नहीं है। Change in velocity with respect to time t, time के रेस्पेक्ट में वेलोसिटी में कितना चेंज हुआ उसको हमने क्या बोला है, एक्सेलरेशन बोला है। तो यहाँ देखो बच्चों, इस फॉर्मूले को बच्चों हम लगाते हैं दो बार। अप्लाई कितनी बार करेंगे इसको, दो बार करेंगे। एक बार तो बच्चों करेंगे एक्सिस एक्स के लिए, ठीक है, एक बार एक्सिस वाई के लिए। या हम यूँ कहें, हम एक तो पढ़ेंगे एक्सेलरेशन किसके लिए, फोर एक्सिस एक्स और फोर एक्सिस वाई, ठीक है। जैसे ध्यान दो मैं कैसे लिख रहा हूँ उसको, ध्यान दीजिए। मैंने इस फर्स्ट पार्ट को नाम दिया four axis x, four axis x. हाँ बच्चों एक बात तो सुनो, एक्सेलरेशन का फॉर्मूला आपको मैं पढ़ा चुका हूँ। ए कितना होता है, D V by D T. तो डी बाई डी टी का मतलब क्या होगा, वी एफ माइनस में कितना, V I, T F minus में कितना, टी आई। मतलब final velocity, initial velocity, final time और इनिशियल टाइम, ठीक है। तो यहाँ देखो एक्सिस एक्स की बात करेंगे बच्चों, एक्सेलरेशन की बात करते हैं। देखिए इनिशियल टाइम आपको पता है हमेशा कितना होता है, जीरो होता है मोशन के अंदर। ये रहा क्यू पॉइंट पे कब आया था वो, आफ्टर टी टाइम। तो जो टी एफ है वो क्या है, स्मॉल टी की वैल्यू है, ठीक है। अब देखो वी आई इनिशियल वेलोसिटी पर कहाँ पे, एक्सिस एक्स पे। इनिशियल पॉइंट कहाँ पे है, ये रहा। यहाँ पे एक्सिस एक्स के अलावा कोई कंपोनेंट प्रेजेंट नहीं है, तो no component is present, so will be zero and it is the V F final velocity. Final मतलब फाइनल पॉइंट कौन सा है, क्यू है। तो यहाँ पे जो कंपोनेंट है अलॉन्ग the axis x का, वो कंपोनेंट कौन सा है, वी एक्स है। और वी एक्स हमारे पास कितना आ चुका है बच्चों, वी थीटा। तो यहाँ पे देखिए क्या आएगा, वी थीटा. तो बस ये बच्चों हमारे पास क्या बन जाएगा, वी थीटा अपॉन में टी। तो बच्चों मेरे पास कितना आएगा, we into में ओमेगा। बच्चों ओमेगा आपको मैं पढ़ा चुका हूँ, it is the angular velocity and it is the rate of change of angular displacement per unit time interval t, ठीक है। अब देखो, अब बच्चों बात करते हैं किसकी, एक्सिस वाई के लिए। मतलब इसी फॉर्मूले को हमें लगाना है फोर एक्सिस वाई। तो मैंने यहाँ पे लिखा फोर वाई एक्सिस, ठीक है, ए इक्वल टू, देखिए टी आई तो हमेशा कितना रहेगा, जीरो, इनिशियल टाइम कितना होता है जीरो, टी एफ का मतलब फाइनल टाइम कितना है टी। फिर देखिए वी आई इनिशियल वेलोसिटी कहाँ पे, पॉइंट पी पे, फोर एक्सिस वाई के लिए, वाई एक्सिस के लिए इनिशियल वेलोसिटी कितनी है, वी है, तो कितना आएगा वी। वी एफ देखिए, वी एफ का मतलब पॉइंट क्यू पर, वी वाई कितना है, वी कॉस थीटा, और वी कॉस थीटा किसके इक्वल है, ओनली v के, तो v minus we बनेगा इक्वल टू में कितना आएगा, ज़ीरो। इसका बच्चों मतलब ये होता है कि किसी भी सर्कुलर मोशन के अंदर y axis के रेस्पेक्ट में एक्सेलरेशन चेंज नहीं होता, ओनली एक्सेलरेशन में चेंज होता है x के रेस्पेक्ट में हमेशा, ध्यान रहेगा। तो बच्चों बस ये हमारे लिए यूजफुल नहीं है। तो देखिए फटाफट हमने क्या किया, इसके जस्ट बाद में इतना करने के बाद बच्चों करना ये पड़ेगा आपको कि v equal to हमारे पास जो फॉर्मूला आया है v omega, तो बच्चों आपको मैं पढ़ा चुका हूँ v कितना होता है, r omega. It is the relation between linear velocity and angular velocity omega, ठीक है, जिसकी वजह से बच्चों हमारे पास क्या आएगा, ओमेगा स्क्वायर में इंटू में आर। तो बच्चों ये हमारे लिए क्या हो गया, डिजायर्ड आंसर हो गया जो हमें चाहिए था, ठीक है। ये वही एक्सेलरेशन है जिसकी वजह से आपका जो ऑब्जेक्ट है वो क्या करता है, रिवॉल्व करता है। और रही बात फोर्स की, अगर आपसे सेंट्रीपिटल फोर्स पूछ ले तो कुछ भी नहीं करना। फोर्स का बेसिक फॉर्मूला क्या होता है, मास इंटू एक्सेलरेशन। तो एक्सेलरेशन आप लोग निकाल चुके हैं, तो कितना आएगा, एम ओमेगा स्क्वायर इंटू में आर, ठीक है बच्चों। तो बच्चों ये हमारा हो गया फॉर्मूला ऑफ सेंट्रीपिटल फोर्स। अब इसके ऊपर बच्चों हम न्यूमेरिकल्स करेंगे नेक्स्ट लाइव सेशन में, ठीक है, ओके डन।